आप लोगों ने कुछ समय पहले देखा होगा कि जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे बोरिस जॉनसन, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, पद छोड़ दिया था। उसके बाद प्रधानमंत्री पद के लिए ब्रिटेन में चुनाव हुए और उसमें आप देखेंगे लिज ट्रस ने भारतीय मूल के ऋषि सुनक को हरा दिया है। और आप लोग लिज ट्रस को अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। और ये आप सभी जानते हैं कि बोरिस जॉनसन है ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री, और ये आप देखेंगे ऋषि सुनक हैं। और आपको बता दूं कि ये भारतीय मूल कहने का मतलब होता है कि भारत से इनके परिवार का संबंध रहा है। और याद रखिए, देखिए भारत के लोग दुनिया भर में फैले हुए हैं, तो वो दिन भी दूर नहीं है जब कई देशों के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति भी भारतीय मूल के लोग बन रहे होंगे। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें एशिया में ये देखेंगे हमारा प्यारा भारत आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ से आप लोग यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन का शब्द का उपयोग सामान्यतः यूनाइटेड किंगडम के लिए किया जाता है। इसकी राजधानी देखें तो लंदन आपको देखने को मिलेगी। और कई आप शहर जो चर्चा में भरे रहते हैं, मैनचेस्टर हो, बर्मिंघम हो, ये सभी आपको यूनाइटेड किंगडम में ही देखने को मिलेंगे। तो यहीं के नए राष्ट्रपति बनी है ये। और एक बात और याद रखिएगा, ये ब्रिटेन की तीसरी महिला प्रधानमंत्री हैं। क्या है? तीसरी महिला प्रधानमंत्री हैं। और इनसे पहले आपने देखा होगा कि थेरेसा मे भी यहाँ की प्रधानमंत्री रह चुकी हैं, मार्गरेट थैचर भी यहाँ की प्रधानमंत्री रह चुकी हैं। अब तीसरे, तीसरी प्रधानमंत्री ब्रिटेन की लिज ट्रस हैं। तो इनके बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं हम लोग। और आपको मालूम होना चाहिए कि 20,927 वोटों से हराया है किसे? ऋषि सुनक को इन्होंने। और लिज ट्रस ने इन्फोसिस के फाउंडर और नारायण और नारायण मूर्ति के दामाद ऋषि सुनक को 20,927 वोटों से हराया है। और आप देखेंगे कि यहाँ इन्फोसिस की बात हुई है तो आपको मालूम होगा कि एक कंपनी है और इसकी स्थापना 2 जुलाई 1981 में हुई थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। लिज ट्रस को जहां 81,326 वोट मिले, वहीं ऋषि सुनक को 60,399 वोट मिले। और 7 जुलाई को ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने पार्टी नेता से इस्तीफा दे दिया था और उस समय काफ़ी मीम्स भी चले थे, वायरल भी हो रहे थे। आपने देखा होगा हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब के साथ उनकी मीटिंग मुलाकात हुई थी और कई लोग कह रहे थे कि प्रधानमंत्री मोदी साहब से जो भी मिलता है गले उसकी अगले साल टिकट कट जाती है। डोनाल्ड ट्रंप को आपने देखा होगा, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति की बात कर रहे हैं, वो भी मिले थे तो उनका भी पत्ता साफ हो गया। अगर हम लोग लिज ट्रस का पूरा नाम देखें तो इनका पूरा नाम मैरी एलिजाबेथ ट्रस है। इनका जन्म 26 जुलाई 1975 को इंग्लैंड के ऑक्सफोर्ड में जॉन केनेथ और प्रिसिला मैरी ट्रस के घर में होता है। और लिज ट्रस को कम उम्र से ही उनके मध्य नाम से जाना जाता है, यानी कि लिज ट्रस से। उनके पिता लीड्स विश्वविद्यालय में शुद्ध गणित में एक एमेरिटस प्रोफेसर हैं। उनकी माता एक नर्स और शिक्षक और परमाणु निरस्त्रीकरण अभियान की सदस्य भी रह चुकी हैं। और, और लिज ट्रस ने उन्नीस सौ छियानवे में मेर्टन कॉलेज से दर्शन, राजनीति और अर्थशास्त्र की पढ़ाई की हुई है। इनकी शादी भी हो चुकी है। सन 2000 में फेलो अकाउंटेंट हग, हग ओलीरी से शादी की थी। इनकी दो बेटियां हैं। और 2004 से 2005 के बीच लिज ट्रस का सांसद मार्क फील्ड के साथ एक्स्ट्रा मेमोरियल अफेयर भी काफ़ी चर्चा में रहा। हालांकि इस अफेयर के बाद भी उन्होंने ओलीरी के साथ सा, उनकी शादी नहीं टूटी। और 2022 में ट्रस ने कहा था कि मैं ईसाई धर्म और इंग्लैंड के चर्च के मूल्यों पर विश्वास करती हूँ, लेकिन इसके बाद भी मैं नियमित रूप से धार्मिक नहीं हूँ। और कहते हैं कि लिज ट्रस को हार जरा भी पसंद नहीं है। वो सात साल की थी तब उन्होंने स्कूल के नाटक में पूर्व प्रधानमंत्री और अपनी आइडल मार्गरेट थैचर का रोल प्ले अदा किया था। और लिज के भाई ने एक इंटरव्यू में बताया कि उन्हें बचपन से ही हार से सख्त नफरत है और बचपन में जब हम खेलते थे तो कहीं हार ना जाए इसलिए खेल के बीच से ही भाग जाती थी। हालांकि उम्र के साथ उन्होंने अप, इन, अपनी इन कमियों से पीछा भी छुड़ाया है। कॉलेज के समय ये आप देखेंगे लिबरल डेमोक्रेट्स की नेता भी रही हैं। वह कॉलेज में पढ़ाई के दौरान लिबरल डेमोक्रेट्स पार्टी के लिए प्रचार करती थी। इसके अतिरिक्त Liz Truss Liberal Democrats Youth and Student की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की सदस्य भी रही हैं। उन्होंने छात्र नेता के तौर पर लेबर पार्टी के लिए अधिक प्रचार किया, लेकिन स्नातक की पढ़ाई समाप्त होने के दौरान उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने डेमोक्रेट्स छोड़कर कंजर्वेटिव पार्टी में शामिल हो गई थी। और आप देखेंगे कि लिज ट्रस ने उन्नीस सौ छियानवे से सन 2000 तक सेल के लिए काम किया और इसी दौरान उन्होंने उन्नीस सौ निन्यानवे में एक चार्टर्ड मैनेजमेंट अकाउंटेंट के रूप में योग्यता हासिल की। इसके बाद सन 2000 में उन्होंने केबल एंड वायरलेस द्वारा नियुक्त किया गया और फिर बाद में उनको 2005 में आर्थिक निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। उन्होंने 4 मई 2006 को पहला पार्षद चुनाव के पार्षद चुनाव जीता था। इसके बाद 2010 में वह पहली बार सांसद बनी थी।
और अमर उजाला की न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक जिस समय लिज ट्रस सांसद चुनाव लड़ रही थी उस समय उनके पिता ने इसलिए प्रचार करने से इनकार कर दिया था क्योंकि ट्रस कंजर्वेटिव पार्टी से थी और उनके पिता लेबर पार्टी को पसंद करते थे। लेकिन मां ने ट्रस के लिए प्रचार किया था और 2014 में उन्हें पर्यावरण मंत्री बनाया गया था और इसके बाद 2016 में न्याय सचिव बनाया गया था। उन्हें 2017 में ट्रेजरी प्रमुख पद दिया गया था। फिर 2019 में जिस समय बोरिस जॉनसन प्रधानमंत्री बने तो उस समय लिज ट्रस को विदेश सचिव बनाया गया था। 2021 में उन्होंने विदेश सचिव के रूप में सरकार में सबसे हाई प्रोफाइल नौकरियों में से एक को संभाला था। और अब आप देखिए 5 सितंबर 2022 में वो प्रधानमंत्री का चुनाव जीत चुकी हैं। आप ब्रिटेन की, यूनाइटेड किंगडम की प्रधानमंत्री बन चुकी हैं। तो ये शॉर्ट Biography है किसकी? लिज ट्रस की। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और दुनिया में कहीं भी चुनाव होते हैं और वहाँ अगर पद बदलता रहता है, राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो, या आप देखिए कि प्रधानमंत्री का हो, तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। और वैसे भी अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध तो आप लोग पढ़ते होंगे, ब्रिटेन भारत के संबंध भी पढ़ते होंगे, तब भी आपको मालूम होना चाहिए क्योंकि आपकी परीक्षाओं में इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार। और किसी के बारे में जानना हो, दिलचस्पी हो किसी के बारे में जानने की, तो आप लोग उसका नाम बताइएगा, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, उसकी कर्म कुंडली भी हम लोग देख लेंगे, ठीक है।